मेरे फेविर्ट वैजिस बिस्मिल्ला रह्मान वहीम असलाम लेकम दोस्तों कैसे हैं आप सब मेरे सब ठीक था कुछ बाश होंगे तो जनाब एक और सुभा एक और वीडियो और एक और बार किचन में तो जनाब यहां पर हम एक स्पेशल खाने की त्यारी का रहे हैं यहां पर मेरे निकी परजाई शुरू ही थी पर एक स्पेशल मेरे लिए रोस्त की त्यारी हो रहे हैं और वह क्यूं हो और यहां मज़े की बाद यहां एक बड़ी के आज ना हमारे पूरी हो गया है 500 सब्सक्राइबर से हमें दूसे मोका चाहिए सलिब्रेट करने का तो हमने सोचा क्यू ना इसको सलिब्रेट किया जा तो आज जनाब एक मैनू है हमारा बढ़ा जबर्दस किसम का की वेजिस एंड डोस्ति चैकन रोस्ति चैलें जी आपको बताते हैं साथ मेरे सेपी अगे जो कहते हैं के कह लोस्ति नी बताते हैं तो बच जनाब अबने क्या कर लेना है नहीं चिकल लेना है यहां थो केजी तक पहुंचते हैं ना वह इतने इतने डीप आपने सही करके कट लगा लिनी है और ताकि इससे ना फिर जो मसाला रही ना उन्दर तक चला जाता है इसको बहुत अच्छे तरीके से कोट करना है उसके बाद मैंने एक निम्बू इसके अंदर निचोड़ा और तोड़ा सा दहीं ले लिया है सारे मसाल आपने डालें नमग, कालिमिर्च, सोख मिर्च, कुटी ओई, लाल मिर्च, चाठ मसाला यह सारी चीजे ना उसके अंदर डाल कर आपने अच्छे तरीके से करना है उसको mix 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 और उसके बाद थोड़ा सा जीरा अगर powder हो तो वो जदा बेतर है उसके बाद थोड़ा सा लसन और रदर का paste और बैस उसको करना है अच्छे से mix जहाँ मैं चाड मसाला डाल दी थी और मैंने थोड़ा सा डाला है color उसको अच्छी तरह से आवन में बेक तो तो जा रहा है अच्छा जा रहा है अच्छा जी यमी वैजीज मेरे फेवरिट वैजीज और सबके फेवरिट चिकन दूस्ट और हमारी याज़ा जाने लाओ बज़ी आज की यही थी हमारी छोटी से वीडियो यहाँ पर हम सबने बैठके इंजॉय किया और उसके बाद हमारा वैसे ही सच बोलू तो यह स्टार्टर था उसके बाद जो डिनर था वो तो बाद में ने किया था वो भी आपको एक क्लिप तिखाऊंगी इसकी भी अंदर तो आप लोगों का बहुत बहुत शुकरिया जिनने हमारे चैनल को लाइक किया और सब्सक्राइब भी किया और बहुत ही अच्छा हमें रिस्पॉंस आ रहा है आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया फिर से एक वार और इन्शाला आपके लिए ऐसी ही बहुत सी अच्छी अच्छी वीडियो आपके लेके आते रहेंगे बस दौाओं में याद रखिएगा चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहेगा और शेयर भी कीजेगा और बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए गया चैनल जी थाइंक यू वन्स अगें इन्शाला कल फिर मुलाकात होगी अल्ला हाफीज